हेलो दोस्तों, मैं पूजा, मेरे चैनल Pooja Home Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दिवाली चल रही है तो दिवाली में तो घर घर में तरह तरह की मिठाइयाँ तो बनती ही हैं। तो इसमें से एक है कलाकंद। ये एक ऐसी मिठाई है जो सभी को खाना पसंद है, बनाना भी आसान है। इसी के साथ इसकी जितनी भी सामग्री है सभी के घरों में मिल जाएगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये इजी सा कलाकंद रेसिपी बनाना है सिर्फ हमें दूध से, और दूध से बन करके ये स्वादिष्ट दानेदार कलाकंद तैयार हो जाएगी। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। गैस पे हम चढ़ा देते हैं कढ़ाई, इसमें हम डालते हैं दूध। तो यहाँ पे हमने गाय का दूध लिया है, दूध है करीबन साढ़े तीन लीटर, और पूरे दूध को हम कढ़ाई में डाल देते हैं। गैस को पहले हम हाई फ्लेम कर देते हैं ताकि दूध जल्दी से बॉयल हो जाए। दूध को पहले गर्म भी हमने कर लिया था, ऐसा नहीं कि कच्चा दूध है हमने डायरेक्ट ऐसे चढ़ा दिया है, इसको हमने पहले गर्म करके रखा था। इसमें हम डाल देते हैं करछी। यहाँ पे देखिए दस मिनट में ये दूध में अच्छी तरह से बॉयल आने लगा है, और जो किनारे पे मलाई बैठ रही है ना, जैसे जैसे बॉयल आने लगेगा मलाइयाँ जाकर किनारे पे चिपक जाती है। तो इसको ऐसे पलटे से हम छुड़ाते रहेंगे और बीच में करते रहेंगे। तो कलाकंद बनाना बहुत ही आसान है। हाँ, वो बात अलग है कि इसको बनाते बनाते ना आपकी दिवाली की सभी मिठाइयाँ तैयार हो जाएंगी, लेकिन ये सबसे लास्ट में बन करके तैयार होगी। बहुत ज़्यादा समय लगते हैं लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। तो यहाँ पे देखिए दूध जो है आधा होने लगा है, तीन चौथाई भाग दूध बचा है। अब इसमें हम डाल देते हैं इसको थोड़ा सा दानेदार करने के लिए फिटकिरी। आप यहाँ पे थोड़ा सा विनेगर भी डाल सकते हैं, या आप पहले दूध को फाड़ करके फिर दूध में डाल करके इसे बना सकते हैं कलाकंद को। सब सभी के बनाने का तरीका जो है कलाकंद का अलग-अलग होता है। तो यहाँ पे एक चुटकी हमने फिटकरी डाली तो हल्का हल्का दानेदार हुआ। फिर यहाँ पे एक चुटकी हमने डाल दी, और फिटकरी से दूध जो है ना बहुत हल्का हल्का फटता है और धीरे धीरे फटता रहता है। तो जैसे जैसे दूध गाढ़ी होती जाएगी ना वैसे वैसे थोड़ा थोड़ा दूध फटता जाएगा। तो यहाँ पे हमने इसी चीज़ का यूज़ किया, आप चाहे तो नींबू का भी यूज़ कर सकते हैं या इसके कई तरीके हैं। मैं आगे नेक्स्ट वीडियो में दूसरा तरीका भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ, दूँगी। यहाँ पे देखिए जो दूध है ना बिल्कुल दानेदार होने लगा है। इसको चढ़ाते चढ़ाते बिल्कुल ही आधा हो चुका है। इसमें मीठा अभी भी हमने नहीं डाला है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं चीनी, क्योंकि इसको मीठा बनाना ही है तो चीनी हमने डाली ही नहीं है। तो अब हम डाल देते हैं यहाँ पे मीठा अपने अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमने चीनी डाल दिया अंदाजे से, और यहाँ पे हम डाल देते हैं इसके फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर। और इलायची पाउडर डालने के बाद फिर सभी चीज़ों को चलाते हुए हमें सुखा लेना है। और यहाँ पे जितना भी मतलब कलाकंद है ना, देखिए बिल्कुल दानेदार हो गया है और दूध भी दिख रहा है और दानेदार भी दिख रहा है फटाफटा। तो इसको बस जला करके हमें बिल्कुल गाढ़ा कर लेना है, थिक कर लेना है। यहाँ पे इसको कुल समय बनाने में दो घंटे तो लग ही गए थे। बीच बीच में हमने गैस को धीमा किया था, फिर हाई किया था, और यहाँ पे फाइनली ये बन करके तैयार हो गया। इसमें बिल्कुल भी दूध वगैरह मॉइस्चर नहीं है, थोड़ा बहुत रहेगा ना तो जैसे जैसे इसको हम रखेंगे जमने के लिए वो अच्छी तरह से उसी में सूख जाएगा।
बहुत ज़्यादा हार्ड भी इसको नहीं करना है, सुखाना है। अब हम ले लेते हैं इसको जमाने के लिए कोई भी बर्तन। यहाँ पे हम ले लेते हैं ट्रे और इसी के ऊपर डाल देते हैं इसको कलाकंद को। और फिर कढ़ाई में जितना लगा हुआ भी है उसको भी हम निकाल लेते हैं पलटे से और फिर इसको अच्छी तरह से इसी में हम सेट कर देते हैं। यहाँ पे पलटे से ही हम सेट करते हैं। और यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छी तरह से चाकोने में ये सेट हो गया है। और इसे सेट करने के बाद इसे हमने रखा था दो घंटे पंखे की हवा में। आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं एक घंटे के लिए ताकि ये अच्छी तरह से हार्ड हो जाए। यहाँ पे इसको हमने ऐसे रख दिया है और चलिए जैसे थोड़ा थोड़ा हार्ड हो गया है इसको हम कट करके दिखाएँगे। यहाँ पे देखिए लेते हैं हम चक्कू और चक्कू से इसे हम थोड़ा बड़े बड़े पीस में काट लेते हैं। और यहाँ पे इसको जैसे काटेंगे ना तो ये अभी अच्छी तरह से जमा नहीं है क्योंकि इसको हमने पंखे की हवा में रखा था तो अच्छी तरह से नहीं जमा है। थोड़ी देर फ्रिज में इसको हम रखते तो अच्छी तरह से जम जाता है। लेकिन शायद कलाकंद बहुत नरम होता ही है, मुँह में जाते ही घुल जाता है। लेकिन यहाँ पे देखिए काट लेते हैं इसको और फिर इसको चार कोने बर्फ़ी का हम शेप दे देंगे। तो यहाँ पे लीजिए बन करके बहुत ही टेस्टी सभी को पसंद आने वाली कलाकंद की रेसिपी, कलाकंद बर्फ़ी। इस दिवाली आप इस तरीके से बनाएँ, बहुत ही इजी तरीका है। और अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं ना तो दूध को गैस पे से चढ़ा दीजिए, ये अपने समय पे होता रहेगा, दो ढाई घंटे आप अपना काम करते रहिए, गैस को मीडियम कर दीजिए, जब दूध में बॉयल आ जाएगी और ये कलाकंद सी मिठाई बन करके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे इसको हमने बर्फ़ी का सेप दे दिया है। तो इसको हम रखते हैं मिठाई वाली कागज़ जो होती है, लड्डू जिसमें रहते हैं, उसी में इसको हम रख देते हैं ताकि इसका लुक और भी बढ़ जाएगा। यहाँ पे इसको हम पलटे से निकाल करके दिखाते हैं ना तो बहुत ईजिली ये निकल गया था, कहीं भी नहीं चिपका हुआ था और निकल गया था। इसके जितने भी पीस थे अलग-अलग निकल गए थे। तो इसको हमने उसी कागज़ में चिपका करके रख दिया था। तो लीजिए बन करके बहुत ही स्वादिष्ट दानेदार।